ये कहानी एक गाँव की है जहाँ एक तांत्रिक अपनी बेटी के साथ रहता था। तांत्रिक बहुत ही शक्तिशाली था और काले जादू में माहिर था। लोग उसे दूर दूर से अपनी समस्याओं का समाधान करवाने आते थे। उसकी बेटी, जिसकी उम्र लगभग पाँच साल थी, मासूम और सुंदर थी, लेकिन अपने पिता के काले जादू से बहुत डरती थी। एक रात जब गाँव के लोग सो रहे थे, तांत्रिक ने अपनी बेटी को किसी गहरे तंत्र के अनुष्ठान के लिए बलिदान करने का निर्णय किया। उसने उस रात एक विशेष अनुष्ठान करने का संकल्प लिया, जिससे उसकी शक्तियाँ कई गुना बढ़ सकती थीं। जब बेटी को इसकी भनक लगी तो वह बहुत डर गई और भागने का प्रयास किया, लेकिन तांत्रिक ने उसे अपने तंत्र मंत्र से पकड़ लिया। उसने अपनी बेटी को एक पुराने मंदिर में ले जाकर अनुष्ठान शुरू किया। उस रात बारिश बहुत तेज हो रही थी और आकाश में बिजली कड़क रही थी, जो पूरे माहौल को और डरावना बना रही थी। बेटी ने आखिरी कोशिश करते हुए अपने पिता से विनती की कि वह उसे छोड़ दे, लेकिन तांत्रिक अपने जादू के प्रभाव में था और उसके दिल में दया का कोई स्थान नहीं बचा था। तभी अचानक एक अजीब सी चीख सुनाई दी और मंदिर की सभी दिए बुझ गए। वहाँ अंधेरा छा गया और अचानक एक शक्ति ने तांत्रिक को नीचे गिरा दिया। लोग कहते हैं कि वो उसकी बेटी की आत्मा थी, जिसने अपने पिता को इस क्रूरता से रोकने के लिए अपने रूप में आई थी। उसके बाद से तांत्रिक का कभी पता नहीं चला और गाँव के लोगों ने उस मंदिर को हमेशा के लिए बंद कर दिया। कहते हैं कि आज भी उस मंदिर के पास से गुजरते समय लोग अजीब सी आवाजें और बेटी की करुण चीखें सुन सकते हैं।